Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं TGTPGTKVS NVS LT से रिलेटेड, Physical Education competitive exam से रिलेटेड, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं दोस्तों। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। आप उन सब वीडियोज को वॉच करके अपने तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, यह MCQ सीरीज प्रीवियस ईयर का चल रहा है, यह सीरीज नंबर 33 है। एंड दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला के तरफ। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि मांसपेशी संकुचन के दौरान यदि किसी मांसपेशी के आकार में कोई परिवर्तन नहीं होता तो इस संकुचन को कहते हैं। तो इस संकुचन को क्या कहते हैं दोस्तों, मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूं कि तीन एक्सरसाइज होते हैं शक्ति को विकसित करने के लिए, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। दोस्तों, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक जो होता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, तनाव बना रहता है, मांसपेशी के आकार आकृति में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे कि दीवार को धक्का मारना। एंड जो आइसोटोनिक होता है वो गतिशील शक्ति को विकसित करता है, यानी दोस्तों उसमें मांसपेशियों की आकार आकृति चेंज होती है, बदलती रहती है। आइसोटोनिक दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। कंसेंट्रिक में मांसपेशी छोटी होती है, इंसेंट्रिक में बड़ी होती है। जो आइसोकाइनेटिक होता है तीसरा प्रकार का, उसमें एक समान गति होती है, उपकरण के साथ किया जाता है, ज्यादातर पानी वाले खेलों में किया जाता है, जैसे रोइंग, तैराकी आदि में। तो दोस्तों, इसमें क्वेश्चन है कि मांसपेशी संकुचन के दौरान यदि किसी मांसपेशी के आकार में कोई चेंजेस नहीं होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता, तो इस संकुचन को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए आइसोमेट्रिक व्यायाम कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीवार को धक्का मारना एक उदाहरण है। दीवार का धक्का मारना किसका उदाहरण है दोस्तों? Option number A correct answer isometric का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अच्छे स्वास्थ्य के लिए कौन से प्रकार की एक्सरसाइज की आवश्यकता होती है? हल्का व्यायाम की सख्त व्यायाम की मध्य प्रकार का व्यायाम की लगातार व्यायाम? तो दोस्तों ये सभी ऑप्शन गलत हैं, इसका ऑप्शन सही है लगातार व्यायाम। चाहे किसी भी, भी प्रकार का व्यायाम करेंगे, एक दिन करके चार दिन नहीं करेंगे तो कोई फायदा नहीं मिलने वाला है। किसी भी चीज को लगातार करते रहेंगे तो उसका बेनिफिट होता है। तो यहाँ पे लगातार व्यायाम सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, योग का पितामह किसे जाना जाता है? जैसा कि आप सबको पता है योग का पितामह महर्षि पतंजलि को माना जाता है। Option number D correct answer दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अहिंसा एक भाग है यम का कि नियम का कि आसन का कि प्राणायाम का? दोस्तों जैसा कि अष्टांग योग, हठ योग के अष्टांग योग में आठ यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि आता है। ये योग के आठ अंग हैं। इसमें से यम के अंतर्गत सत्य अहिंसा अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह ये पांच व्रत आते हैं, जिसमें से इस प्रश्न में पूछा गया है कि अहिंसा एक भाग है, किसका भाग है? तो यह यम का भाग है। यम के अंतर्गत कौन कौन से पांच व्रत आते हैं? सत्य अहिंसा अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे सत्य अहिंसा अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह यह यम के पांच व्रत हैं, जबकि नियम के अंतर्गत शौच संतोष तप स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान ये पांच नियम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अष्टांग योग के प्रथम चार रूप का सही क्रम बताइए। तो इसमें सही क्रम होगा, देखिए देखिए दोस्तों आठों अंग जो है अष्टांग योग के हैं यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। इसमें से यम नियम आसन प्राणायाम ये पांचों बहिरंग साधन है, जबकि धारणा ध्यान समाधि ये तीनों अंतरंग साधन है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि अष्टांग योग के प्रथम चार रूप का सही क्रम बताना है, तो आपको इसी क्रम में याद रखना है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। तो शुरू से चार आप कहेंगे यम नियम आसन प्राणायाम, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि योग सूत्र का लेखक कौन है? तो इसका भी सही आंसर होगा महर्षि पतंजलि। नेक्स्ट क्वेश्चन है योगा कर्मासु कौशलम। जैसे दोस्तों पिछली वीडियो में बताई थी कि योग चित्त वृत्ति निरोध, इसको किसने दिया था परिभाषा योग की? महर्षि पतंजलि ने। और योग, योग समाधि है, इसको कहा था वेदव्यास ने। और यहाँ पे पूछा है योग कर्माशु कौशलम, जहाँ कर्म की बात आ जाए वहां जान लीजिएगा भगवत गीता ही वो कहा है। तो योगा कर्मासु कौशलम परिभाषा किसने दी है? तो भगवत गीता में यह कहा गया है। यहाँ पे योग कर्मासु कौशलम का अर्थ है समबुद्धि युक्त पुरुष पुण्य और पाप दोनों को इस श्लोक में ही त्याग देता है, अर्थात उनसे मुक्त हो जाता है। इससे तू सम, समत्व रूप योग में लग जा। समत्व रूप योग ही कर्मों में कुशलता है, अर्थात कर्म बंधन से छूटने का उपाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार का भोजन सबसे अच्छा योग करने वालों के लिए है? तो दोस्तों जैसा कि सात्विक भोजन, भोजन भी तीन प्रकार का होता है, जैसे कि तीन गुण होते हैं, सत्व गुण, रज गुण और तमो गुण। उसी प्रकार भोजन भी तीन प्रकार के होते हैं, तामसिक भोजन, राजसिक भोजन और सात्विक भोजन। तो दोस्तों अच्छा योग करने वालों के लिए कौन सा भोजन अच्छा होगा? सात्विक भोजन। दोस्तों ये सात्विक भोजन अच्छा योग करने वालों के लिए ही नहीं बल्कि समस्त लोगों के लिए, सभी प्रकार के लोगों के लिए सात्विक भोजन श्रेष्ठ होता है। सात्विक भोजन के पश्चात मन शांत और निर्मल रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन प्राणायाम है? दोस्तों जैसा कि इसमें नौली, वस्ती, उज्जाई, उड्डयन चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसमें पूछा है कौन इसमें से प्राणायाम है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है, इसमें जो उड्डयन है वो बंद है, प्राणायाम नहीं है। नौली और वस्ती ए षटक्रिया में आते हैं, उज्जाई जो है प्राणायाम में आएगा। तो यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा प्राणायाम नहीं है? उज्जाई, शीतली, सूर्यभेदन, नौली। दोस्तों जो प्राणायाम है कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि उज्जाई, सूर्यभेदी, शीतकाली, शीतरी, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा, प्लाविनी, कपालभाति, अनुलोम विलोम, ये सभी होते हैं। जबकि दोस्तों जो षटकर्म है वो छह प्रकार के होते हैं, नेति, धौती, बस्ती, त्राटक, नौली, कपालभाति। तो इसमें ऑप्शन है कि कौन सा प्राणायाम नहीं है? उज्जाई, शीतली, सूर्यभेदन। और नौली क्या है? षटक्रम है, इसलिए यहाँ पे नौली प्राणायाम नहीं है, ये षटकर्म है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राणायाम नहीं है। कौन सा प्राणायाम नहीं है दोस्तों? यहाँ पे कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जाई, ये तो तीनों के तीनों प्राणायाम है, जबकि कुंचल है या प्राणायाम नहीं है। Option number C correct answer. Next question है, शीतकारी क्या है? यम नियम आसन प्राणायाम क्या है शीतकारी? तो यह एक प्राणायाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन क्रिया के अंतर्गत नहीं है? तो क्रिया में कौन कौन से आते हैं दोस्तों? क्रिया में छह तत्व आते हैं, कौन कौन से? नेति, धौति, बस्ती, त्राटक, नौली, कपालभाति। ये छह को षटकर्म, छह क्रियाओं को षटकर्म बोला जाता है। और इसमें से आपका छांटना है कि कौन इस क्रिया के अंतर्गत नहीं आता है। तो यहाँ पे कपालभाति, नेति, त्राटक तीनों आते हैं, जबकि नाड़ी शुद्धि क्रिया के अंतर्गत नहीं आता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्धिकरण क्रियाएं हैं क्या है? षटकर्म है, आसन है, ध्यान है, धारणा है, क्या है? तो शुद्धिकरण क्रियाएं क्या है? षटकर्म है। षटकर्म यानी षट क्रिया को शुद्धिकरण क्रिया भी बोला जाता है, क्रिया भी बोला जाता है, षटकर्म भी बोला जाता है। इसमें आप कंफ्यूजन मत होइएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौली का संबंध है, जैसा कि अभी मैं तुरंत बताई हूं, नौली का संबंध किससे है? षटकर्म से है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शुद्धि क्रिया नहीं है? यहाँ पे आपको छांटना है सही आंसर। नेति, कपालभाति, धौती, कुंभक। जैसा कि दोस्तों पिछले वीडियो में कई बार बता चुकी हूं कि कुंभक, पूरक, कुंभक, रेचक ए प्राणायाम के तीन प्रमुख घटक होते हैं। तो इसमें आपको छांटना है कि कौन शुद्धि क्रिया नहीं है, तो कुंभक यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कुंभक जो है वो शुद्धि क्रिया नहीं है, जबकि नेति, धोती, कपालभाति आपकी शुद्धि क्रिया है। शुद्धि क्रिया के अंतर्गत छह क्रिया आती है, नेति, धोती, वस्ती, नौली, त्राटक, कपालभाति। तो कुंभक क्या है? ये प्राणायाम के घटक हैं। प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, पूरक, कुंभक और रेचक। पूरक में क्या किया जाता है? श्वास को अंदर खींचा जाता है। कुंभक में श्वास को रोका जाता है और रेचक में श्वास को बाहर निकाला जाता है। दोस्तों जो कुंभक होता है वो दो प्रकार का होता है, बहिर्कुंभक और अंतःकुंभक। बहिर्कुंभक में श्वास को बाहर निकालकर बाहर ही रोका रोका जाता है और अंतर्कुंभक में श्वास अंदर खींचकर अंदर ही रोके रखना होता है। तो कभी-कभी पूछ भी सकता है कि कुंभक कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है, बहिर्कुंभक, अंतर्कुंभक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण हठ योग से संबंधित नहीं है? दोस्तों हठ योग के अंतर्गत आठ अष्टांग योग आता है, योग के आठ तत्व आते हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। और जबकि इसमें ऑप्शन क्या पूछा है कि कौन सा लक्षण हठ योग से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है मस्तिष्क संतुलन, प्राणायाम, आसन और शुद्धि क्रिया। तो दोस्तों शुद्धि क्रिया एक अलग क्रिया आता है, यह हठ योग से संबंधित नहीं है, जबकि मस्तिष्क संतुलन, आसन, प्राणायाम ये हठ योग से संबंधित है। इसमें option number D correct answer हो जाएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक विकृति दूसरी विकृति के विकास का कारण बनती है, अतः नॉकनी यानी घुटने जुड़ने का कारण होता है। दोस्तों जैसा कि घुटने एक, दोनों घुटने एक में जुड़ जाते हैं, उसे नॉकनी या वेनुवल्गम विकृति बोला जाता है। और जबकि एक बाउलेग या जेनुवरम होता है जो दोनों घुटने बाहर की ओर दाएं बाएं की तरफ निकल जाती हैं। जबकि नॉकनी यानी जेनुवल्गम में क्या होता है कि दोनों घुटने आपस में सट जाती हैं। तो ये किसके कारण होता है, ये इसमें पूछा है। तो दोस्तों option number A correct answer, ये फ्लैट फुट के कारण होता है, जिसमें जो हमारा तलवा होता है वो चपटा हो जाता है यानी समतल हो जाता है, जिसके कारण घुटने जुड़ने नामक विकृति उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चपटी पीठ का संबंध शरीर के किस भाग से है? चपटी पीठ का संबंध दोस्तों ये थोरेसिक भाग यानी वक्ष भाग से इसका संबंध होता है। Option number B correct answer हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्मी में लू से पीड़ित व्यक्ति को किस प्रकार का प्राथमिक उपचार देना चाहिए? क्या करना चाहिए दोस्तों? पीड़ित व्यक्ति को ठंडे स्थान पर लिटाना चाहिए कि उसको कुछ समय और सूर्य के सामने रखना चाहिए, कि उसको एक गिलास ठंडा पानी देना चाहिए, कि पीड़ित बीमार को चारों तरफ से घेरना चाहिए। यहाँ पे दो ऑप्शन तो सीधे काट दीजिए, उसको कुछ समय सूर्य के सामने रखना बी और डी, पीड़ित बीमार को चारों तरफ से घेरना। अब दो ऑप्शन बचता है ए और सी, पीड़ित व्यक्ति को ठंडे स्थान पर लिटाना और उसको एक गिलास ठंडा पानी देना। दोस्तों जैसा कि हर वक्त आप सबको कहते हुए सुने होंगे कि धूप में से आने पर ये कहा जाता है कि तुरंत पानी मत पियो, तो इसमें आप दिमाग लगा सकते हैं कि यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा, पीड़ित व्यक्ति को ठंडे स्थान पर लिटाना चाहिए सबसे पहले, उसके बाद कुछ समय बाद जब सामान्य स्थिति हो जाए तब हम पानी दे सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पहले त्रैमासिक अवधि के अंत के आसपास किया गया पराध्वनिक चित्रण यानी कि अल्ट्रासाउंड टेस्ट परीक्षण किसे बताने में मदद नहीं कर सकता है? तीन माह का आप कोई प्रेग्नेंट है और तीन माह या तीन माह के अंत के आसपास जब वो अल्ट्रासाउंड कराया, टेस्ट कराता है या पराध्वनिक चित्रण जिसे इंग्लिश में अल्ट्रासाउंड टेस्ट बोला जाता है, तो क्या बताने में मदद नहीं कर सकता है तीन माह तक में? बच्चे का लिंग, बच्चे का आकार, मौजूद बच्चों की संख्या, बच्चे के दिल की धड़कन का अभिगमन करना। तो दोस्तों यहाँ पे बच्चे का आकार, बच्चों की संख्या, बच्चों के दिल की धड़कन का अभिगमन ये बता सकता है, बट बच्चे का लिंग तीन माह के अंतर तक नहीं बता सकता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए डेली बेसिस में मैं वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।